नमस्कार और आप देख रहे हैं pal pal. डीएपी खाद की किल्लत को लेकर के fatehabad के ratia में किसानों ने लगाया एक बार फिर से जाम। pal pal fatehabad से राजेश भांबू की खास रिपोर्ट। डीएपी खाद की किल्लत को लेकर के मंगलवार को एक बार फिर से ratia में किसानों ने जाम लगाया। इससे पहले भी शनिवार को किसानों ने इसी चौक पर डीएपी खाद की किल्लत को लेकर के ये जाम लगाया था और उसके बाद प्रशासन ने मौके पर पहुंच करके किसानों को मंगलवार तक डीएपी मुहैया करवाने का आश्वासन दिया, लेकिन आज सुबह जल्द ही किसान ratia शहर की दुकानों पर खाद लेने के लिए पहुंच गए, लेकिन खाद वहां पर नहीं मिली। किसानों ने इसके बाद चौक पर आकर के जाम लगा दिया। सरकार और किसान प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी भी की। मौके पर जाम लगाने वाले किसानों में शामिल किसान रामचंद्र ने बताया कि डीएपी खाद किसानों को नहीं मिल रही है और इसी से नाराज होकर के किसानों ने ratia में संजय गांधी चौक पर जाम लगाया है। वहीं रामचंद्र ने बताया कि शनिवार को भी किसानों ने डीएपी खाद नहीं मिलने के कारण इसी चौक पर जाम लगाया था और उस समय तहसीलदार व तमाम कृषि विभाग के अधिकारियों ने भी आकर के किसानों को आश्वासन दिया था कि मंगलवार तक डीएपी खाद मिल जाएगी, इसके लिए स्पेशल रैंक लगेगा और खाद मुहैया करवाई जाएगी, लेकिन अभी तक किसान खाद लेने से वंचित हैं। डीएपी का रैंक भी अलग से अभी नहीं लगा। आज तहसीलदार ने फोन नहीं उठाया, जबकि कृषि विभाग के अधिकारियों से बात हुई थी। उन्होंने शाम चार बजे तक डीएपी खाद उपलब्ध करवाने का आश्वासन दिया है, लेकिन दूसरी तरफ जहां रैंक लगाने वाला है वहां पर दुकानदारों ने पहले से ही लिस्ट बना करके तैयार कर ली है, जो कि पूर्ण रूप से गलत है। मौके पर जो किसान मौजूद हैं उन्हीं के नाम लिख करके उन्हें मौके पर किसानों को खाद ही दी जानी चाहिए। दुकानदार जो लिस्ट तैयार कर रहे हैं वह मर्जी से और अपनी अपने अपने किसानों को दे रहे हैं, जो कि पूर्ण रूप से फर्जी है और कालाबाजारी के लिए इस तरह का बोगस लिस्ट दुकानदार लगा रहे हैं। आप देख रहे हैं pal pal की एक खास रिपोर्ट।
देखो, आज डीएपी खाद को लेके जाम लगाया है। शनिवार को भी इसी चौक में जाम लगा था और पूरे खेतीबाड़ी के अधिकारी, डीडीए, तहसीलदार ratia यहाँ पहुंचे थे और उन्होंने ये विश्वास दिलाया था कि आप हमारा सोमवार को रैक लगेगा भट्टू में और मंगलवार को आपको सुबह खाद मिल जाएगी। अभी हमने पता किया है, तहसीलदार तो फोन ही नहीं उठा रहा और जो खेतीबाड़ी का अधिकारी है वो कह रहा है चार बजे रैक लगेगा। दूसरी तरफ दुकानों पे गए हैं, उन्होंने वहां आदमी पंद्रह और पाँच सौ की लिस्ट बना ली पहले ही। ये समझ नहीं आ रही, सबके स्पष्ट नजर आता है कि अधिकारी और ये कुछ दुकानदार भी जिनके पास डीएपी खाद का लाइसेंस है, सीधी लूट कर रहे हैं और बड़े पैमाने पे किसानों के साथ मतलब शोषण कर रहे हैं और किसानों को परेशान कर रहे हैं। इस बात के लिए हम बैठे हैं कि इसकी जांच हो। जो ये लिस्टें बना रहे हैं, हमारी मांग है कि जो ट्रक आए खाद का मौके पे लिस्ट बने और मौके पे जो किसान है उनका लाइन लगवा के मौके पे उन्हीं को दी जाए। जो पहले लिस्टें बनाई जा रही हैं वो बोगस हैं, फर्जी हैं, वो मिली भगत के तहत बनाई जाए और उनको रिजेक्ट किया जाए। बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है ये तो कि सरेआम, मतलब उस दिन भी शनिवार भी चर्चा आ रही थी कि भूना में खाद मिल रही है दो सौ रुपये ब्लैक पे, जगह जगह गोदाम पकड़े हैं, ऐपड़ का गोदाम भी पकड़े हैं, भट्टू में पकड़े हैं पच्चीस सौ गट्टे का गोदाम। मतलब सरेआम इसमें जब अधिकारियों के पास एक रिकॉर्ड है कि कितनी बिजाई होनी है गेहूं की और कितनी खाद चाहिए और वो खाद गई कहाँ, सब उनको पता है। इससे मिली भगत कौन कहता है, स्पष्ट है कि मिली भगत है अधिकारियों की। और यहाँ तो बड़ा अफसोस है रतिया में जो अधिकारी बैठे हैं, रतिया के एस डी एम पर तो हम उम्मीद किससे करें, उसमें तो सरेआम लगातार आरोप ही लगते आ रहे हैं।
आपका आगामी निर्णय क्या होगा?
आगामी निर्णय हम बैठे हैं भैया, क्योंकि चौक में वहां भी खड़े थे लाइनों में, सुबह से दो बजे तक खड़े हैं, रात के आए हैं, किसी ने रोटी चाय पानी नहीं पिया और अभी यहाँ भी वहां भी खड़ना और यहाँ भी खड़ना। यहाँ चौक में बैठे हैं, जो भी परेशानी जब खाद आ जाएगी ले जाएंगे, नहीं तो बैठे हैं इसी चौक में।